नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का मिशन गणित का दिनांक 22 नवंबर 2024 का वर्कशीट लेकर के उपस्थित। हमारा आज का टॉपिक है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, अर्थात हम surface area and volume की बात कर रहे हैं। हम किसी ऑब्जेक्ट को चारों साइड से कवर मतलब कवर कर रहे हैं, covering a box is called surface area, और उस बॉक्स में कितना सामान आ सकता है, putting something in box is called volume, यानी उसमें आयतन आता है। अब surface area को हम डिफाइन इस तरह करें, it is defined as the area of surface of an object और शेप, यानी किसी ऑब्जेक्ट को किसी ऑब्जेक्ट को जि, जिस शेप में है उसके सारे सरफेस को कवर करना है। It can be found out in two way, एक तो दो तरह से प्राप्त किया जा सकता है। एक तो लेटरल surface area होता है, कर्व सरफेस जिसको कहते हैं, कर्व surface area भी कहते हैं, area of something surface of an object of shape, और टोटल surface area यानी जितने सर एक बेस और एक छत भी होगा तो दोनों को इंक्लूड करें तो वो कहलाएगा total surface area. Total surface area, area of all surface and of an object, अर्थात किसी वस्तु की आकृति के पृष्ठों का क्षेत्रफल उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाएगा, यानी टोटल पृष्ठ कितने हैं। पृष्ठीय क्षेत्रफल को दो तरीके से मापा जा सकता है, एक पार्श्व पृष्ठीय या वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कहते हैं। अब जैसे ये ऑब्जेक्ट है, ये इसका जो कर्व surface area है वो आयत को मोड़ करके बनाया गया है, तो ये जो है ये पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाएगा। उसमें छत और आधार दोनों को इंक्लूड कर दिया जाए तो यह कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाएगा, यानी वस्तु अथवा आकृति के सभी पृष्ठों का क्षेत्रफल कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाता है। इसमें लम, दो मीवीय मापन होता है, यानी लंबाई चौड़ाई का ही यूज होता है। तो इसमें इसका जो मात्रक होगा सेंटीमीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर, ये मापा जाता है। पृष्ठीय क्षेत्रफल मापने की कुछ स्थितियां, गिफ्ट को पैक करना है, दीवार को रंगना है, कटोरे से ढकना है, ये इसका कुछ कुछ एग्जाम्पल है। अर्थात wrapping a gift, painting a wall, covering a ball with a lid. अब आइए volume की बात करें।
volume जो होता है it is defined as a shape occupied by any solid object. If object is hollow then the volume is defined as a how much quantity an object can hold. For hollow object volume is termed as capacity. अर्थात आपको जब volume की बात किया गया है तो किसी ठोस वस्तु द्वारा घेरे जाने वाले स्थान उस वस्तु का आयतन कहलाता है। यदि वस्तु खोखली है तो वस्तु की धारिता ही उसका आयतन होगा, यानी उसमें कितना भरा जा सकता है वही आयतन कहलाएगा। यह त्रिमितीय मापन है, इसमें इसका मात्रक घन मात्रक होता है, यानी मीटर क्यूब सेंटीमीटर क्यूब। आयतन मापने की कुछ स्थितियां, टैंक में पानी की मात्रा हो, किसी पैकेट में माचिसों की संख्या हो, कटोरे में सूप की मात्रा हो। अर्थात water in tank, match box in the packet, in a packet, soup in a bowl. यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ the day जो दिया गया है, कह रहा है रिक्त स्थानों को भरिए। एक घन का पृष्ठ तो किस आकार का होता है घन का पृष्ठ? Shape of the shape of face of cube जो होगा ये होगा स्क्वायर के शेप में, वर्ग के शेप में। आयतन, आयत को, आयत को ये आ, हम गोल मोड़ेंगे तो इस तरह से आपको आ, बेलन मिल जाएगा। तो एक आयत को गोल मोड़ने पर इसकी आकृति प्राप्त होती है बेलन या सिलेंडर, सिलेंडर कहते हैं। एक लंब वृत्तीय शंकु का आधार का आकार, शंकु का आधार का आकार जो होता है वो वर्ग वृत्ताकार होता है, वृत्त के आकार यानी सर्कल के आकार का होता है। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।